लोग इस लिए सबसे बढ़ा प्रॉब्लम क्या है कंफ्यूजन क्योंकि आपको बहुत सारा भी सेओपड़ना साइस पढ़ना उसके बाद सो साइस पढ़ना जीके पढ़ना करणट अफियर पढ़ना मैथ पढ़ना इतना सारा आपके पास सबजेक्ट हो जाता है कि आप हलो दोस्तो एक नए इंफर्मेशन के साथ एक मतबा फिर आपके सामने हासिर हो यहां बात करेंगे AMU और जामिया के इंट्रेंस के बारे में मैं आपको बता दूँ कि आप अगर तैयारी कर रहे हैं या आपको इस खाहिश मंद है कि जामिया या फिर AMU में आपका इडिमिशन हो प्लस टूल लेवल पे डिपलोमा इंजिनियरिंग और बीटेक में तो इसके लिए मैं आपको बता दूँ कि एक यूटीब पे एक चैनल है अज्यूवी क्लासेज नाम का उस चैनल पे आप जाए तो उसके जो कोसेज मैंने बताए उससे रिलेटेड वहां पे कोचिंग क आपको यह चैनल मिल जाएगा यहां पे करेंच सलिवस के हिसाब से एम्यू से पढ़े हुए स्टूडेंस उनके गाइडेंस में यह कोचिंग चलाई जाती है तो एम्यू और जाम्या का पैटन जो है वो लगभग सेम होता है दिनों कोर्सेज में और जो तयारी होती है वो लगभग कॉमन ही होती है कुछ चीजों का डिफरेंस है लेकिन अगर मजमूरी तो पर बात की जाए तो दोनों के जो स्लिवस हैं लगभग एक हैं एक कोचिंग से दो यूनिवस्टी की तैयारी कर सकते हैं तो यह उन लोगों के लिए हैं जिनके पास या तो मेटेरियल्स हुई है या फिर उनके पास उन्हें गाइडेंस की जरूरत है मैं कुछ क्लिप आपको दिखा दूँ ठाके आपको अंदाजा हो सके किस तरह की तैयारी कराई जा रही है बिल्कुल भी फिरी है दोस्तों तो आप जाईए और फ्री ऑफकास्ट इसका फाइदा उठाईए आ तो जाईए आयू भी कलासेस पे और जाकर आप तेयारी करें इसके इलावा आप अगर चाहते हैं कि उसके कलासेस भी अटेंड करें तो उसके लिए भी वहाँ पे अप्शन्स है वहाँ पे आप जाकर अपने कमेंट्स में उनकी डीटेल पूछ सकते हैं किस तरह से कलासेस जो offline classes है उसे attend कर सकते हैं लेकिन फिलहाल यह सहुलत नहीं है क्योंकि lockdown चल रहा है लेकिन यह कोचिंग है यह classes भी कराती है offline classes अगर आप उस एरिये से हैं तो उस एरिये में के बास हो साइस पढ़ना जी के जीएस पढ़ना करंट अफियर पढ़ना मैट पढ़ना इतना सारा आपके पास सब्जेक्ट हो जाता है कि आप इसलिए confusion को हम लोगों को reject करना तो यदि confusion की संभावनाएं अगर बनती है कि भाई electron पर minus थी proton पर minus तो अगर इस तरह के बात अगर आ जाए तो आप सिधा सिधी याद रखना कि P से proton और P से होगेरें जाल выпाल कि निफ्टरल यानि यह उदाशीन हो गया तो यह रेंड से नूट्रल और अपी से declared पार-बस होगी काम खतम हमको लगता है कि चार्ज में हम लोग कांफूज नहीं करेंगे चार्ज में अब हम लोग कांफूज नहीं करेंगे बाकि हले वाले आएगा उसी में दरमान नहीं है याद रहेगा ना